प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। मैं डॉक्टर विजय कुमार चावला, राजकीय मॉडल संस्कृति वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय क्योड़क जिला कैथल में हिंदी प्राध्यापक के पद पर कार्यरत हूँ। आज की प्रस्तुति में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। विद्यार्थियों, आज हम कक्षा आठवीं की हिंदी की पाठ्य पुस्तक वसंत भाग तीन में संकलित अकबरी लोटा नामक कहानी का अध्ययन करेंगे। विद्यार्थियों, इस कहानी के रचयिता अर्थात लेखक अन्नपूर्णानंद वर्मा जी हैं। विद्यार्थियों, आज की मेरी इस प्रस्तुति के अंत तक आप समझ पाएंगे अकबरी लोटा पाठ अर्थात कहानी का सार, पाठ में प्रयुक्त कठिन शब्दों के अर्थ, पाठ के गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या कैसे की जाती है, इसका उदाहरण सहित वर्णन आपको मैं समझाऊंगा। पाठ में आए व्याकरणिक बिंदुओं का उदाहरण सहित वर्णन मैं आपके समक्ष प्रस्तुत करूंगा तथा अकबरी लोटा पाठ का मूल भाव क्या है इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। तो आओ प्रस्तुति की ओर आपको ले चलता हूं। अकबरी लोटा का सार, आओ जाने इस पाठ का अर्थात इस कहानी का सार क्या है। अकबरी लोटा अन्नपूर्णानंद वर्मा द्वारा रचित एक काल्पनिक कहानी है। इस कहानी में अंग्रेजों की पुरानी व ऐतिहासिक वस्तुएं इकट्ठी करने की प्रवृत्ति पर कटाक्ष किया गया है, अर्थात व्यंग्य किया गया है। इस कहानी में लेखक ने हमें बताना चाहा है कि लाला झाऊलाल अपनी पत्नी के साथ काशी के ठठेरी बाजार के ऊपर एक मकान में रहता था। उसने नीचे की दुकानें किराए पर दे रखी थीं, जिनका सौ रुपये मासिक किराया आता था। पति पत्नी आराम का जीवन व्यतीत कर रहे थे। यहाँ पति पत्नी में द्वंद्व समास का प्रयोग हुआ है।
एक दिन लाला झाऊलाल की पत्नी ने उससे ढाई सौ रुपये की मांग की। वे सोच में पड़ गए कि इतने रुपए एकाएक कहाँ से लाएँगे। पत्नी ने इतना तक कह दिया कि यदि वे नहीं दे सकते तो वह अपने भाई से रुपए मंगवा लेगी। अपनी पत्नी की बात सुनकर झाऊलाल तिलमिला उठे। उसने अकड़ से कहा कि वह भाई से भीख में पैसे नहीं मांगेगी। आप दृश्य में भी देख रहे हैं कि लाला झाऊलाल और उसकी पत्नी के बीच जो संवाद हो रहा है, वह दृश्य के रूप में आपके समक्ष प्रस्तुत किया गया है। यहाँ तिलमिला उठा, अर्थात लाला झाऊलाल अपनी पत्नी की बात सुनकर तिलमिला उठे। यहाँ तिलमिला उठना एक मुहावरा है जिसका प्रयोग देखते ही बनता है। लाला झाऊलाल अपनी पत्नी से कहने लगे, वह इसी सप्ताह उसके लिए रुपयों का प्रबंध अवश्य ही कर देगा। चार दिन तक रुपयों का कहीं कोई प्रबंध न हो सका। पाँचवें दिन उसने अपने मित्र पंडित बिलवासी मिश्र को सारी कहानी सुनाई। पंडित जी ने भी अगले दिन तक कुछ न कुछ प्रबंध करने का वादा किया। सप्ताह का अंतिम दिन आ गया था, किंतु रुपयों का कोई प्रबंध न हो सका। पंडित बिलवासी मिश्र भी रुपए लेकर नहीं आए। लाला झाऊलाल चिंता के मारे छत पर टहल रहे थे। उन्होंने पीने के लिए पानी मंगवाया। नौकर के न होने पर पत्नी ही किसी पुराने लोटे में पानी ले आई। वह गिलास लाना भूल गई। लाला जी मुंडेर के समीप खड़े होकर हाथ से पानी पी रहे थे कि लोटा हाथ से छूट गया और नीचे गली में जा गिरा। लोटे के गली में गिरते ही गली में शोर मच गया। मालूम हुआ कि लोटा पहले दुकान के छज्जे पर गिरा, उसमें से जो पानी उछला उसने अंग्रेज को सिर से पाँव तक भिगो दिया।
जब अंग्रेज़ को पता चला कि यह लोटा लाला झाऊलाल का है तो वह लाला झाऊलाल को गालियाँ देने लगा। लाला झाऊलाल को पता चला कि अंग्रेज़ी ज़ुबान तो गालियों की भंडार है। उसी समय लाला झाऊलाल के मित्र पंडित बिलवासी मिश्र जी वहाँ पहुँच गए। उन्होंने अंग्रेज़ महोदय को शांत किया। पंडित जी ने अंग्रेज़ को कुर्सी पर बिठाया और भीड़ को बाहर भेज दिया। अंग्रेज़ द्वारा पूछने पर कि क्या वह लाला झाऊलाल को जानते हैं, उसने साफ़ इनकार कर दिया। उसने कहा कि वे उन्हें नहीं जानते। साथ ही पंडित जी ने यह भी कह दिया कि वह तो उन्हें कुछ पागल लगता है। अंग्रेज़ को भी लगा कि वह कोई खतरनाक पागल है। यहाँ खतरनाक पागल लाला झाऊलाल को कहा जा रहा है। इन दोनों की बात सुनकर लाला जी को अत्यधिक गुस्सा आ गया। पंडित जी ने तो यहाँ तक कह डाला कि आपको लाला झाऊलाल की पुलिस में रिपोर्ट करनी चाहिए। अंग्रेज़ एकाएक पुलिस में जाने के लिए तैयार हो गया। पंडित जी ने साथ ही यह भी कह दिया कि पहले इससे लोटा खरीद लेता हूँ। उसने लोटे को पचास रुपए में खरीदने की इच्छा व्यक्त की। अंग्रेज़ ने उस लोटे के पचास रुपए बहुत अधिक बताए। इस पर पंडित जी अंग्रेज़ को कहते हैं, ध्यान से सुनिए, जनाब, यह एक ऐतिहासिक लोटा जान पड़ता है। जान क्या पड़ता है, मुझे पूर्ण विश्वास है। यह वह प्रसिद्ध अकबरी लोटा है जिसकी तलाश में संसार भर के म्यूज़ियम परेशान हैं। म्यूज़ियम एक ऐसा स्थान होता है जहाँ पुरानी वस्तुओं को संग्रहित किया जाता है और प्रदर्शनी के रूप में लोगों को दिखाने के लिए रखा जाता है।
अंग्रेज़ की जिज्ञासा को और बढ़ाने के लिए पंडित जी कहने लगे कि सोलहवीं शताब्दी में जब बादशाह हुमायूं शेरशाह से हार कर रेगिस्तान में भूखा प्यासा भटक रहा था, तब एक ब्राह्मण ने हुमायूं की प्यास इसी लोटे से बुझाई थी। बाद में अकबर ने उस ब्राह्मण का पता लगाकर उससे उस लोटे के बदले में दस सोने के लोटे दे दिए थे। विद्यार्थियों, यहाँ भूखा प्यासा, भूखा और प्यासा में लेखक ने द्वंद्व समास का प्रयोग जिस तरह से किया है, वह दर्शनीय है। इसके अतिरिक्त आप देख रहे हैं कि विराम चिन्हों का, कारक चिन्हों का प्रयोग देखते ही बनता है। पंडित जी आगे बोले, अकबर इस लोटे से बहुत प्यार करते थे। तभी से यह लोटा अकबरी लोटा के नाम से प्रसिद्ध हो गया। इतिहास में इस लोटे का शाही घराने में होने का प्रमाण मिलता है, अर्थात सबूत मिलता है। बाद में यह लोटा ना जाने इस आदमी के पास कहाँ से आ गया। किस आदमी के पास? लाला झाऊलाल के पास। पंडित जी ने अंग्रेज़ से आगे कहा कि यदि किसी म्यूज़ियम वाले को इस लोटे की जानकारी मिले तो तुरंत अधिक दाम देकर इसे ले जाएगा। अंग्रेज़ की आँखों में लालच झलकने लगा। अंग्रेज़ ने पंडित से पूछा कि वे इस लोटे का क्या करेंगे? पंडित जी ने कहा, मुझे पुरानी वस्तुएँ एकत्रित करने का शौक है। अंग्रेज़ ने भी कहा कि मुझे भी पुरानी वस्तुओं को एकत्रित करने का शौक है। इस लोटे को मैं खरीदूँगा। दोनों में लोटे को लेकर तर्क वितर्क होने लगा। दोनों की लोटे की कीमत को लेकर शर्त लग गई। यहाँ दोनों कौन हैं? ध्यान से सुनिए। पहला पंडित बिलवासी मिश्र तथा दूसरा अंग्रेज़। ये संवाद इन दोनों के बीच में हो रहे हैं और लोटे को लेकर हो रहे हैं।
जिसकी बोली अधिक होगी, लोटा उसी का होगा। दोनों की शर्त यह थी कि जिसकी बोली अधिक होगी, लोटा उसी का होगा। पंडित जी ने लोटे की ढाई सौ की बोली लगाई, ढाई सौ रुपए की बोली लगाई और अंग्रेज़ ने पाँच सौ की। पंडित जी ने अफसोस करते हुए अपने रुपए उठा लिए तथा लोटा पाँच सौ रुपए में अंग्रेज़ को दे दिया। अंग्रेज़ लोटा लेकर कहता है कि अब मैं हंसता हुआ अपने देश में लौटूँगा। मेजर डगलस की डींग सुनते सुनते मेरे कान पक गए थे। वास्तव में मेजर डगलस अंग्रेज़ व्यक्ति के पड़ोसी थे। मेजर डगलस को अपने जहांगीरी अंडे पर बड़ा गर्व था। अब इस अकबरी लोटे के सामने उसकी एक भी ना चलेगी, उसकी एक भी नहीं चलेगी, क्योंकि यह लोटा उनके जहांगीरी अंडे से एक पुश्त पुराना है। इस पर पंडित जी बोले, इस रिश्ते से तो आपका लोटा उस अंडे का बाप हुआ। अंग्रेज़ लाला झाऊलाल से पाँच सौ रुपये में लोटा लेकर चलता बना। तो विद्यार्थियों, आपने देखा कि किस प्रकार पंडित बिलवासी मिश्र ने समझदारी का प्रयोग करते हुए, समझदारी दिखाते हुए अपने मित्र की, लाला झाऊलाल की यहाँ सहायता की है। हमें विपदा के समय में समझदारी से काम लेना चाहिए और समस्या का समाधान ढूंढना चाहिए, उसका हल करना चाहिए। विद्यार्थियों, लाला झाऊलाल इस समय बहुत प्रसन्न था क्योंकि उसकी समस्या का हल हो चुका था। उस दिन पंडित बिलवासी मिश्र जी को देर रात तक नींद नहीं आई, क्योंकि वे अपनी पत्नी को बिना बताए उसके संदूक से ढाई सौ रुपये निकाल कर ले गए थे। विद्यार्थियों, वे ढाई सौ रुपये निकाल कर क्यों ले गए थे? क्योंकि उन्होंने अंग्रेज़ से लोटे के बारे में एक शर्त लगाई थी कि जो इस लोटे की अधिक बोली लगाएगा, लोटा उसी का होगा।
तो लोटे की बोली लगाने के लिए वे ढाई सौ रुपये अपनी पत्नी से बिना बताए लेकर गए थे। वे रात को एक बजे उठे और उन्होंने पत्नी के गले में बंधी चाबी निकालकर दूसरे कमरे में संदूक खोलकर चुपके से ढाई सौ रुपये उसमें रख दिए। इसके पश्चात चाबी पुनः लाकर पत्नी के गले में बांधकर वे चैन की नींद सो गए। विद्यार्थियों, यह था अकबरी लोटा कहानी का सार। आओ, अब मैं आपके समक्ष इस पाठ अर्थात कहानी में आए कठिन शब्दों के अर्थ आपको बताता हूँ। ध्यान से देखिए तथा सुनिए। ठठेरी बाजार। ठठेरी बाजार का अर्थ है बर्तनों का बाजार। असमर्थ, इसका अर्थ है पूरा करने में सक्षम न होना। तिलमिलाना, गुस्सा करना। प्रबंध, इंतजाम। प्रतिष्ठा, इज्जत, सम्मान। साख, साख का अर्थ है विश्वास। चारों खाने चित, इसका अर्थ है हरा देना, ये एक मुहावरा है। मुंह खोलना, बहुत बोलना, यह भी एक मुहावरा है। लेखक ने इस पाठ अर्थात कहानी में मुहावरों का प्रयोग जिस तरह से किया है वह देखने योग्य है। आगे देखिए कठिन शब्दों के अर्थों में विपदा, विपदा का अर्थ है मुसीबत। हेकड़ी, हेकड़ी का अर्थ है शेखी। उधेड़ बुन, उधेड़ बुन का अर्थ है सोच विचार। बेढंगी, बेढंगी का अर्थ है भद्दा या कुरूप। अदब, अदब का अर्थ है मान। गनीमत, गनीमत का अर्थ है शुक्र, शुक्र करना। गुस्सा पीना का अर्थ है क्रोध दबाना। आंखों से ओझल होना, इसका अर्थ है दिखाई ना देना। गुस्सा पीना तथा आंखों से ओझल होना, यहाँ लेखक ने मुहावरों का प्रयोग किया है जो दर्शनीय है।
आगे सुनिए, खुराफाती। खुराफाती का अर्थ है तेज व शरारती बुद्धि वाला। इजाद। इजाद का अर्थ है नई वस्तु की खोज करना। नक्शिक का अर्थ है सिर से पैर तक। कोश। कोश का अर्थ है खजाना। निरीह। निरीह का अर्थ है कमजोर। डेंजरस। डेंजरस का अर्थ है खतरनाक। ल्यूनाटिक। ल्यूनाटिक का अर्थ है पागल। अगला शब्द ध्यान से सुनिए, क्रिमिनल। क्रिमिनल का अर्थ है मुजरिम। विद्यार्थियों, यहाँ आप देखिए, डेंजरस, ल्यूनाटिक तथा क्रिमिनल विदेशी शब्द हैं जो कि दूसरी भाषाओं से हिंदी भाषा में प्रयोग में लाए गए हैं। इन्हें विदेशी शब्द के नाम से जाना जाता है। अगला शब्द देखिए, आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं, हिरासत। हिरासत का अर्थ है कैद। इजाजत। इजाजत का अर्थ है आज्ञा। ऐतिहासिक, इसका अर्थ है इतिहास से संबंधित। तलाश। तलाश का अर्थ है खोज। म्यूजियम, जैसे मैंने आपको बताया था, म्यूजियम का अर्थ है ऐसा स्थान जहां पुरानी तथा अमूल्य वस्तुओं को संग्रहित किया जाता है, तो म्यूजियम का अर्थ है संग्रहालय। मारा मारा फिरना, इसका अर्थ है दुखी होना, यह भी एक मुहावरा है। लापता। लापता का अर्थ है गुम होना। ताव आना, जोश आना, यह भी मुहावरे का एक सुंदर प्रयोग है। आगे ध्यान से सुनिए, दिलो जान। दिलो जान का अर्थ है दिल से। जतन। जतन का अर्थ है प्रयत्न। पुश्त। पुश्त का अर्थ है पूर्वजों की पीढ़ी। पीठ ठोकना, शाबाशी देना, यह भी एक मुहावरा है। मनमोहक, मन को अच्छी लगने वाली। तन्मयता, लीन होना।
अंतर्धान। अंतर्धान का मतलब है गायब, दबे पांव लौटना, इसका अर्थ है धीरे धीरे जाना। तो ये थे अकबरी लोटा पाठ अर्थात कहानी के कठिन शब्दों के अर्थ। विद्यार्थियों, अब मैं आपके समक्ष अकबरी लोटा पाठ के गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। मैं आपके समक्ष अकबरी लोटा पाठ के सभी प्रसंगों की व्याख्या प्रस्तुत नहीं कर सकता समयाभाव के कारण, अतः एक उदाहरण आपके समक्ष प्रस्तुत करूंगा। ध्यान से सुनना तथा देखना। विद्यार्थियों, अब मैं आपके समक्ष अकबरी लोटा पाठ का एक गद्यांश पढ़ने जा रहा हूं, ध्यान से सुनिए। पत्नी ने एक दिन एकाएक ढाई सौ रुपये की मांग पेश की। तब उनका जी एक बार जोर से सनसनाया और फिर बैठ गया। उनकी यह दशा देखकर पत्नी ने कहा, डरिए मत, आप देने में असमर्थ हों तो मैं अपने भाई से मांग लूं। लाला झाऊलाल तिलमिला उठे। उन्होंने रोब के साथ कहा, अजी हटो, ढाई सौ रुपये के लिए भाई से भीख मांगोगी, मुझसे ले लेना। विद्यार्थियों, जब भी हम गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या करते हैं तो सर्वप्रथम हमें प्रसंग लिखना होता है। अब प्रसंग लिखने का तरीका या उसकी शैली कैसी होती है, इसे ध्यानपूर्वक सुनिए, मैं आपको समझाने जा रहा हूँ। प्रसंग में कौन-कौन सी चीज़ अनिवार्य रूप से प्रस्तुत करनी होती है, वह इस प्रकार है। प्रसंग। प्रस्तुत गद्यांश हिंदी की पाठ्यपुस्तक वसंत भाग तीन में संकलित अकबरी लोटा पाठ से लिया गया है। अब ध्यान से सुनिए, एक तो पाठ्यपुस्तक का नाम आना चाहिए और पाठ्यपुस्तक के कौन से पाठ में से गद्यांश लिया गया है उस पाठ का नाम आना चाहिए। इसके रचयिता श्री अन्नपूर्णानंद वर्मा हैं। तीसरी बात, उस पाठ के रचयिता का नाम आना चाहिए। वह लेखक है तो लेखक के रूप में उसका नाम लिखिए, लेखिका है तो लेखिका लिखिए। इस पाठ में लेखक ने झूठी शान दिखाने वाले लोगों पर करारा व्यंग्य किया है।
अब जब हम पाठ्यपुस्तक का नाम लिख लेते हैं, पाठ का नाम लिख लेते हैं, उसके रचयिता का नाम लिख लेते हैं, उसके उपरांत उस पाठ का जो मूल भाव है वह हमें लिखना होता है। आगे इन पंक्तियों में लेखक ने लाला झाऊलाल की झूठी शेखी का भेद खोला है। वे यहाँ कहना चाहते हैं कि अब मैं आपके समक्ष व्याख्या भाग प्रस्तुत कर रहा हूँ। लाला झाऊलाल पैसे के मामले में बहुत ही कंजूस व्यक्ति था। एक दिन जब उसकी पत्नी ने उससे ढाई सौ रुपये देने को कहा तो लाला झाऊलाल का जो जी है वो सनसना गया, अर्थात जी कुछ घबरा गया। उसकी दशा को देखते हुए पत्नी ने कहा कि आपको डरने की आवश्यकता नहीं है। यदि आप मुझे पैसे नहीं दे सकते तो मैं अपने भाई से रुपए मांग लूँगी। भाई से पैसे मांगने की बात सुनकर लाला झाऊलाल को क्रोध आ गया। उन्होंने बड़े प्रभावशाली ढंग से कहा कि ढाई सौ रुपये के लिए भाई से भीख मांगोगी, मैं तुम्हें यह रुपए दे दूँगा। कहने का भाव है कि यहाँ लाला झाऊलाल ने झूठी शान दिखाने का प्रयास किया है, जबकि उसके पास रुपए नहीं थे। विद्यार्थियों, गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या में प्रसंग तथा व्याख्या लिखने के उपरांत विशेष भी लिखना होता है। इसका प्रारूप मैं आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ, ध्यान से देखिए तथा सुनिए। पहला बिंदु गद्यांश का मूल भाव होता है। यहाँ प्रस्तुत गद्यांश में लाला झाऊलाल के शेखी स्वभाव का चित्रण देखते ही बनता है। दूसरा, भाषा सरल सहज तथा प्रसंग के अनुकूल है। तीसरी विशेष बात जो इस गद्यांश में विद्यमान है वह है मुहावरों का प्रयोग दर्शनीय है, जैसे तिलमिला उठना। चौथी विशेषता है लेखक के द्वारा संवादात्मक शैली का प्रयोग जिस तरह से किया गया है वह देखते ही बनता है। पांचवा, विराम चिन्हों का सटीक प्रयोग हुआ है। तो विद्यार्थियों, हमें गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या करते समय इन बातों को ध्यान में रखना होगा। सर्वप्रथम प्रसंग लिखना होगा, उसके उपरांत गद्यांश की पंक्तियों के अनुसार उसकी व्याख्या करनी होगी और तीसरी बात, विशेष के अंतर्गत मूल भाव लिखते हुए गद्यांश में प्रयोग में लाई गई भाषा भाषा में चमत्कार उत्पन्न करने के लिए किए गए विभिन्न प्रयोग यथा मुहावरों का प्रयोग, लोकोक्तियों का प्रयोग, शैली का प्रयोग, कारक चिन्हों का, विराम चिन्हों का, समास का प्रयोग आदि का वर्णन हमें करना होगा। तभी गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या सटीक तथा सार्थक मानी जाएगी। अब मैं आपके समक्ष पाठ में आए कुछ महत्वपूर्ण व्याकरणिक बिंदुओं को प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। पहला व्याकरणिक बिंदु जो इस पाठ में प्रचुर मात्रा में प्रयोग में लाया गया है, वह है मुहावरा। अर्थात मुहावरों का प्रयोग देखते ही बनता है। मुहावरा क्या है? ऐसा वाक्यांश जो अपने साधारण अर्थ को छोड़कर किसी विशेष अर्थ को व्यक्त करे, प्रकट करे, मुहावरा कहलाता है। जैसे चैन की नींद सोना, मारा मारा फिरना, डींगे सुनना, आँखों से ओझल होना, तिलमिला उठना आदि। पाठ में आया एक अन्य व्याकरणिक बिंदु द्वंद्व समास है। ध्यान से सुनिए। वह समास जिसके दोनों पद प्रधान हों तथा विग्रह करते समय और, अथवा, या, एवं आदि योजक का प्रयोग हो, उसे द्वंद्व समास कहते हैं। जैसे पाठ में आए कुछ उदाहरण आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ। तर्क वितर्क, तर्क और वितर्क, भूखा प्यासा, भूखा और प्यासा, इन दोनों समस्त पदों में द्वंद्व समास विद्यमान है, जिसका लेखक ने बखूबी प्रयोग किया है। अब मैं आपके समक्ष अकबरी लोटा कहानी का मूल भाव प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। ध्यान से सुनिए। इस कहानी में अंग्रेजों की पुरानी व ऐतिहासिक वस्तुएँ इकट्ठी करने की प्रवृत्ति पर जो कटाक्ष किया गया है, वह देखने योग्य है। लेखक ने कहानी को बहुत ही रोचक तरीके से प्रस्तुत किया है।
और साथ ही इसमें हमें बताया है कि मनुष्य परेशानी के समय में परेशान ना होकर समझदारी से समस्या का हल निकाल सकता है। इसके अतिरिक्त लेखक ने हमें यह बताना चाहा है कि एक सच्चा मित्र ही मित्र के काम आता है और वह अपने मित्र के लिए बहुत कुछ कर गुजर जाता है। जैसे कि इस कहानी में पंडित बिलवासी मिश्र जी ने लाला झाऊलाल की सहायता की। उसकी सहायता के लिए वे अपने घर से ढाई सौ रुपये चुरा कर भी लाए, केवल अपने मित्र की सहायता करने के लिए। लेखक इस कहानी के माध्यम से हमें यह भी सीख देना चाहता है कि सही वक्त पर सही समझ का उपयोग करना कितना ज़रूरी होता है। तो ये थे इस कहानी के मूल भाव। विद्यार्थियों, यह थी मेरी आज की प्रस्तुति। इस प्रस्तुति को देखने के बाद मेरे अनुसार आपने जो चीज़ समझी होगी वह इस प्रकार है। अकबरी लोटा पाठ का सार आपको अच्छी तरह समझ आ गया होगा। पाठ में आए कठिन शब्दों के अर्थ आपने अच्छी तरह जान लिए होंगे। पाठ के गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या किस प्रकार की जाती है, किन किन बातों को ध्यान में रखना होता है, यह भी आपको समझ आ गया होगा। पाठ में आए व्याकरणिक बिंदुओं का उदाहरण सहित वर्णन आपको समझ आ गया होगा तथा अंततः मेरे अनुसार अकबरी लोटा का मूल भाव जो है वह भी आपको समझ आ गया होगा। अब मैं आपके समक्ष आपके स्वयं के आकलन के लिए कुछ पुनरावर्ती प्रश्न लेकर आया हूँ। इन्हें ध्यान से सुनिए तथा इनके उत्तर दीजिए। पहला, निम्नलिखित वाक्यों को पूरा करें। यह गतिविधि वाक्यों को पूरा करने की है। लाला झाऊलाल की पत्नी ने उससे डैश रुपए मांगे। कितने रुपए मांगे थे? पाँच सौ या ढाई सौ? तो सोच के इसका उत्तर दीजिए। कितने रुपए मांगे थे? ढाई सौ। शाबाश। दूसरा, बिलवासी मिश्र डैश का मित्र था। किसका मित्र था? अंग्रेज का या लाला झाऊलाल का?
तो कहानी आपने ध्यान से सुनी। किसका मित्र था? लाला झाऊलाल का। तीसरा वाक्य आपके समक्ष है। लाला झाऊलाल की पत्नी डैश पानी लेकर आई। किसमें पानी लेकर आई? लोटे में या गिलास में? किसमें लाई थी? लोटे में। शाबाश। चौथा वाक्य ध्यान से सुनिए। लाला झाऊलाल की पत्नी ने डैश से पैसे मांग लेने की धमकी दी। किससे पैसे मांग लेने की धमकी दी? अपने पिता से या अपने भाई से? सोचकर उत्तर दीजिए। किससे पैसे मांग लेने की धमकी दी? अपने भाई से। बहुत बढ़िया। अगली पुनरावृत्ति की जो गतिविधि है, वह है निम्नलिखित वाक्यों में सही गलत का चयन करें। मैं आपके समक्ष वाक्य पढ़कर सुनाऊँगा। आपने बताना है कि यह कथन कहानी के अनुसार सही है या गलत। ध्यान से सुनिए। पहला वाक्य आपके समक्ष। लोटे की सबसे पहली बोली बीस रुपए की हुई थी। क्या यह कथन सही है या गलत? यह गलत है, क्योंकि पहली बोली पचास रुपए की हुई थी। अंत में लोटा पाँच सौ रुपये में बिका। क्या यह कथन सही है या गलत? यह कथन सही है। तीसरा वाक्य, अंग्रेज को नई नई वस्तुएँ खरीदने का शौक था। क्या यह कथन सही है या गलत? यह कथन गलत है। चौथा वाक्य, अकबर ने ब्राह्मण को उस लोटे के बदले सोने के दस लोटे दिए थे। क्या यह कथन सही है या गलत? यह कथन सही है। अकबर ने उस लोटे के बदले सोने के दस लोटे उस ब्राह्मण को दिए थे। विद्यार्थियों, यह अंतिम प्रश्न आपके है समक्ष। चारों खाने चित होना मुहावरे का क्या अर्थ है? चारों खाने में लेट जाना, पूरी तरह सो जाना, चारों ओर से घिर जाना या पूर्णतः असफल होना। तो इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ है पूर्णतः असफल होना। तो ये थी विद्यार्थियों आज की मेरी प्रस्तुति। मुझे पूर्ण विश्वास है कि आपको मेरी ये प्रस्तुति अच्छी तरह समझ आ गई होगी।
अंत में मैं आप सभी का दिल से आभार प्रकट करता हूँ और धन्यवाद करता हूँ।